हे दोस्तों, चावल की बोरी पे ये डिज़ाइन आप लोगों को कैसा लग रहा है? लग रहा है ना प्यारा? बहुत ही प्यारा है। तो जितना प्यारा है उतना ही इजी भी है ये बनाने में। तो कैसे बनाते हैं चलिए मैं आपको दिखा रही हूँ। तो पहले मैंने आप लोगों को दिखा दूँ, यहाँ पे मैं ली हूँ एक चावल की बोरी और यहाँ पे मैं थोड़ा सा ली हूँ ऊन। तो आपके पास अगर पुराना ऊन है तो उसका भी यूज कर सकते हैं, बिल्कुल भी पता नहीं लगने वाला है। बहुत ही प्यारा सा जो है फ्लावर्स और डिजाइन निकल के सामने आएंगे। तो यहाँ पे मैं एक बड़ी वाली सुई ली हूँ, आप चाहो तो इसे थोड़ी सी छोटी भी ले सकते हैं, बट उसमें आपका जो धागा है ऊन का वो जाना चाहिए। तो बस यहाँ पे मैं ऊन ली हूँ, आप चाहो तो कलर में बना सकते हो। तो यहाँ पे मैं फ़िलहाल एक ही कलर में बनाने वाली हूँ। तो ये है हमारी बोरी। बोरी आप चाहो तो काट करके इसमें दो पार्ट कर सकते हो, नहीं तो आप एक का ही कर सकते हो। तो फ़िलहाल ये हल्की सी बोरी है तो इसका मैं काटने वाली नहीं हूँ, बस सिर्फ एक प्यारी सी चटाई बनाने वाली हूँ प्यारे से ऊन से, और बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बन के तैयार होगा। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि किस तरह से डिज़ाइन ये है। तो बहुत ही इजी है, एंड तक देखिएगा और आराम से देखिएगा, आप लोगों को बिल्कुल समझ में आ जाने वाला है। तो सेम यही डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैं बीचों बीच निशाना ले ली हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ पे एक जो है डिज़ाइन बन के तैयार कर लिया हुआ है। तो बस इस तरह से हम नीचे से सुई लेके जाएंगे ऊपर, क्योंकि हमें जो इसकी ऊन का गांठ पड़ी हुई है वो नीचे चला जाए, ऊपर ना दिखे। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बिल्कुल भी स्किप नहीं करने वाली हूँ, बिल्कुल भी भगाऊंगी नहीं, एकदम आराम से बताने वाली हूँ। तो आप लोग बिल्कुल समझ जाएंगे। तो यहाँ पे आप गिन करके बना सकते हैं जितना बड़ा आपको डिज़ाइन चाहिए। तो यहाँ पे मैंने दस धागे छोड़ करके बनाया हुआ है, तो इसलिए मैं गिन रही हूँ क्योंकि मेरा एक फ्लावर्स जो है ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे मैं दस धागे छोड़ने के बाद उसमें मैं इस तरह से ऊन डाल रही हूँ, ये देखिए सामने से। तो इसी तरह से हमें चार तैयार करने हैं। तो ये देखिए मैं यहाँ से एक धागे में इस तरह से डाल दे रही हूँ सुई को, और डालने के बाद इसको मैं बांध लूँगी। तो अगर आपका ऊन ज़्यादा उलझ रहा है तो आप थोड़ा सा छोटा भी ले सकते हैं, बट मेरे साथ ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। तो ये देखिए इसी तरह से हमें दस का फिर से कर लेना है। तो सिर्फ आपको एक ही बार में गिनना है, क्योंकि जो आप शुरुआत करते हैं उसी में आपको बराबर से लेके चलना होगा डिज़ाइन को, तो इसलिए आपको यहाँ पे गिन करके करना होगा। और उसके बाद से आप बिल्कुल बेफिक्र हो करके आराम से बनाएंगे, आपको मतलब इतना बढ़िया अंदाज़ा हो जाएगा कि आपको बिल्कुल भी गिनने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो ये नीचे में जो हम बांधेंगे उसमें सिर्फ एक ही धागा जो हम लिए थे बोरी का, उसी में हमें सेम करना है। तो यहाँ पे मैंने चारों डिजाइन बना लिया हुआ है, ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो चलिए हम फ्लावर्स को आगे करते हैं। तो यहाँ से हम दूसरा चलते हैं। तो पहला हमने देखिए यहाँ पे एक से स्टार्ट किया हुआ था।
तो देखिए पहले हम यहाँ से तिरछा लेते हुए आप लोग देख लीजिए, यहाँ से इस तरह से हम सुई को ले जाएंगे तो थोड़ा सा वो जो धागा है चिपक गया था, निकल नहीं रहा था। तो मैं यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड बिल्कुल भी नहीं कर रही हूँ, आराम से बता रही हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आए और बहुत ही इजी है। तो देखिए इस तरह से यहाँ बीच में से हम ले जाते हुए और यहाँ पे हमारा जो एक एक राउंड करके एक एक धागा पकड़ा हुआ था, अब हमारा जो है डिजाइन बढ़ने वाला है तो यहाँ से हम दो लेंगे। तो यहाँ पे दो ले लिए हैं। सेम यही प्रोसेस चारों के साथ करना है। तो देखिए मैंने दो धागा यहाँ पे ले लिया हुआ था। तो इसी तरह से यहाँ से भी हम एक तिरछा सा लेंगे। ये देखिए यहाँ से एक धागा लेंगे, ये देखिए यहाँ से एक धागा लेंगे हम और इसको भी हम खींच लेते हैं इस तरह से और ऊपर के साइड जाते हुए फिर से हमें दो धागा लेना है। तो हमें चारों कोने से एक एक इस तरह से बना लेने हैं। शुरुआत में आपको धागे पे विशेष ध्यान देना होगा और उसके बाद ऑटोमेटिकली आपका जो है बनता जाएगा, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होने वाली है। आपको आसानी से समझ में आ जाएगा कि कौन सा धागा हमें कहाँ से लेना है। तो इस तरह से हम तिरछा धागा फिर से देखिए यहाँ से लेते हैं। तो फाइनली हमारा ये जो है एक राउंड जो है कंप्लीट हो चुका है। तो ये देखिए, तो फाइनली यहाँ से हमें तिरछा करके लेना है इधर से, हाँ इधर से लेना है। आपकी सुई जो है बिल्कुल भी उल्टी नहीं होनी चाहिए, नहीं तो धागा आपका आगे पीछे हो सकता है। तो यहाँ से भी हम दो लेते हैं। अगले राउंड में हमारा तीन तीन का जाएगा। तो फाइनली हमारा जो है ये दूसरा राउंड कंप्लीट हुआ है। पहला राउंड आप लोगों ने देखा था, एक एक धागा लिया हुआ था। दूसरे राउंड में मैंने दो दो धागा लिया हुआ है। अब इसी तरह से हमने जो नीचे से निशान बनाया हुआ है वहीं से सेम हमें लेना है। ये देखिए, अब आपको दूसरी बार बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी, आपको आसानी से वो मिल जाएगा। तो इस तरह से हमारा जो है डिजाइन वो आगे बढ़ता जाता है और देखने में काफ़ी ज़्यादा सुंदर भी लगता है। तो यहाँ पे हम अब तीन तीन धागा लेंगे इस तरह से, तो सेम वही चीज़ है।
उम्मीद करती हूँ आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अगर नहीं आ रहा है तो आप लोग कमेंट में दीजिएगा, मैं फिर से आप लोगों को बताऊंगी। और बहुत सारे डिज़ाइंस हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। बहुत इजी इजी डिज़ाइंस होते हैं। आप इस तरह से बोरी पे डिज़ाइन बना करके आप बोरी से बहुत सारी चीज़ें, ऑर्गेनाइजर, कैरी बैग कुछ भी बना सकते हैं। बहुत ही प्यारा लगेगा देखने में। आपकी सिंपल सी बोरी जो रहेगी ना, उसमें ये जब डिज़ाइन पड़ेंगे ना तो आपकी बोरी जो है बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगी। तो इस तरह से आप प्यारे प्यारी चीज़ बना सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें इससे बना सकते हैं। तो गर्मी में हाथ का पंखा अगर आप बना रहे हैं इस तरह से तो आप इस तरह से डिज़ाइन उसमें निकाल सकते हैं प्यारे प्यारे। तो चलिए ये तीसरा राउंड भी हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा तीसरा राउंड कंप्लीट होने के बाद अब हमारा चलेगा चौथा राउंड। तो सेम वही प्रोसेस करना है। अब मैं चार चार ले रही थी, अब से यहाँ से हमारा चार चार का भी कंप्लीट हो चुका है। तो ये देखिए हमारा जो डिज़ाइन है काफ़ी हद तक समझ में आने लगा है कुछ। तो यहाँ पे अब हमारा चलेगा पांचवा राउंड। तो यहाँ पे हम पाँच पाँच लेंगे। तो मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि शुरुआत में मैंने जो दस लिया हुआ था, दस धागे ली हुई थी, मैंने आप लोगों को बताया था लंबाई से मैं जब बना रही थी एकदम से स्टार्टिंग में, तो मैंने वहाँ से दस धागे लिया हुआ था। सेम वही हमें करना है, हमें दस धागे तक इसको कंप्लीट करना है। यानी कि हमारा अभी पांचवा राउंड चल रहा है, अभी हमें पांच राउंड और चलाना है। या हमारा दस राउंड का ये फ्लावर्स जो है बनके कंप्लीट होगा और देखने में काफ़ी ज़्यादा सुंदर भी लगेगा और बड़ा भी रहेगा। तो आप इस तरह से चाहो तो एक कलर के डिज़ाइंस बना सकते हो और दो कलर के बना सकते हो। आप बहुत सारे रंग बिरंगे फ्लावर्स एक ही बोरी में बना सकते हैं। तो बस इसी तरह से हमें डिज़ाइन को निकालना है। तो ये देखिए आप काफ़ी हद तक समझ में आ रहा है और अभी देख ले रहे हैं आपको कहाँ से धागा लेना है वो भी समझ में आ रहा है। तो मेरा आधा जो है फ्लावर्स कंप्लीट हो चुका है, तो उससे अभी थोड़ा छोटा है, तो इसका मतलब ये हमारा आधा कंप्लीट हो गया है। अब हम चलेंगे छठवें राउंड की तरफ। तो देखिए इस तरह से हम गिनते जाएंगे। तो इस बार हमारा छः धागे उठ रहे हैं एक साथ में। तो बनाने में बहुत ही इजी है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो दोस्तों इस तरह से मैं एक बोरी में यहाँ पे मैं बारह तेरह फूल तैयार करूँगी और इस बोरी का मैं बनाने वाली हूँ फ़िलहाल चटाई। तो आप क्या बनाने वाले हो, इस तरह से डिज़ाइन डाल करके कैरी बैग बनाओगे या कुछ और जो भी बनाओगे आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना। तो ये देखिए फाइनली हमारा डिज़ाइन कंप्लीट होने वाला है। हमारा आठवां राउंड चल रहा है। यहाँ पे मैं आप लोगों को गिन करके बता रही हूँ कि कितना हमें करना है। तो सेम वही चीज़ उसमें भी करना है, जितने बराबर का हमें डिज़ाइन तैयार करना है। तो इस तरह से हम सारे डिज़ाइन जो है कंप्लीट कर लेंगे। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का हमारा वीडियो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना और एक लाइक तो कर ही देना। और यार आप लोग लाइक तो कर देते हो बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तो ऐसा ना कीजिए, प्लीज़ सब्सक्राइब करके फटाफट से वन के कंप्लीट करिए।
ताकि मुझे भी बहुत ज़्यादा खुशी हो और उस खुशी में मैं बहुत प्यारे प्यारे वीडियो बना पाऊँ। तो इस तरह से आपके धागे जो कम पड़ रहे हैं उसको आप नीचे निकाल दीजिए, उसके बाद एक्स्ट्रा धागा दूसरा लेकर के आप जोड़ लीजिए और बनाइए। बहुत ही प्यारे प्यारे डिजाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो डिजाइन पसंद आया होगा तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह के वीडियो इसमें आप लोगों को देती रहूँगी। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना जो है सारा डिजाइन कंप्लीट करती हूँ। मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। और ये देखिए हमारा दो जो है डिजाइन बन के कंप्लीट हो गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। तो अब हम चल रहे हैं तीसरा डिजाइन बनाने, क्योंकि हमें इसको करना है कंप्लीट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए हैक के साथ, तब तक लिए।